हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAJASTHAN ACADEMY पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों, lab assistant यानी प्रयोगशाला सहायक के लिए chemistry के ऊपर बात कर रहा था और chemistry के अंदर हमने दोस्तों जो है हमारे बात कर रहे थे किसके बारे में, आधुनिक आवर्त सारणी यानी मॉडर्न periodic table के बारे में। तो मैं आज आप लोगों को मॉडर्न periodic table तो बताऊंगा ही, साथ ही साथ आज हम बात करने वाले हैं वेरिएशन इन एटॉमिक प्रॉपर्टीज यानी कि परमाणु के गुणधर्मों में जो परिवर्तन है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। यानी कि आवर्त में अगर हम दाएं से बाएं जाते हैं तो क्या होगा, बाएं से दाएं जाते हैं तो क्या होगा, अगर वर्ग में हम ऊपर से नीचे जाते हैं तो परमाणु त्रिज्या बढ़ती है या घटती है, या फिर जो है त्रिज्याएं हैं वो कितने प्रकार की होती है, इन सभी के बारे में और इनको प्रभावित करने वाले कारक वगैरह इन सभी के डिटेल में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आज जो है आप अपना पेन कॉपी लेकर के तैयार हो जाइए। सबसे पहले मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ मॉडर्न periodic table आखिर में दिखती कैसी है, यानी कि मॉडर्न periodic table है क्या आखिर में। तो ये है मॉडर्न periodic table. Modern periodic table का मतलब क्या है सर? मॉडर्न periodic table का मतलब आधुनिक आवर्त सारणी। तो मैंने आपको बताया था कि आधुनिक आवर्त सारणी के अंदर 118 एलिमेंट है और लास्टवा एलिमेंट ये रहा 118वां, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात मैंने आपको समझाया था कि इसके अंदर दो सीरीज है, एक होती है लैंथेनॉइड सीरीज और एक होती है एक्टेनॉइड सीरीज, जो आपके एफ ब्लॉक के अंदर मिलती है। तो ये जो हमारी सीरीज है, पहली वाली ये लाइन जो नीचे दो लाइन है, इसमें फर्स्ट लाइन जो है ये है आपके क्या दोस्तों, तो ये है आपके, अरे ये क्या है दोस्तों, ये है लैंथेनाइड श्रेणी, या फिर आप इसे जो है ये भी क्या लैंथेनाइड श्रेणी कहें, या आप इसको फोर एफ श्रेणी भी कहते हो। और जो दूसरी दिख रही है आपको थोरियम से स्टार्ट होती हुई, ये है आपकी एक्टिनॉइड श्रेणी, ठीक है। फिर आपको दिख रहा होगा, देखो दोस्तों ग्रुप की संख्याएं दे रखी है एक से लेकर के अठारह तक, और इधर दे रखे हैं पीरियड्स यानी कि आवृत, और ये है वर्ग। आवृत कितने हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ठीक है। फिर आपका जो ये वाला ग्रुप दिख रहा है ना आपको, अरे ये देखो हाइड्रोजन वाली लाइन और ये बेरियम वाली लाइन, ये दोनों जो है आपके एस ब्लॉक के अंदर आते हैं। फिर आपके जो ये बोरोन है यहाँ से लेकर इस हीलियम के बीच में ये पूरा ग्रुप जो है किस में आता है, पी ब्लॉक तत्वों में आता है। और इस स्केडियम से लेकर के इस जिंक के नीचे वाले ये सभी पूरा ये मतलब बीच वाली श्रेणी किस में आती है, डी ब्लॉक के अंदर। और ये जो दो बचे हैं ये दोनों आते हैं आपके एफ ब्लॉक तत्वों के अंदर। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो आधुनिक आवर्त सारणी में आपको ये दिख गया कि कैसी दिखती है और इसमें कौन-कौन से एलिमेंट है, अब मैं बता देता हूं। तो देखिए सबसे पहले याद करने की ट्रिक, पहले वर्ग को याद करना है तो बोलोगे हलीना की रबड़ी सस्ती फ्री। क्या बोलोगे? हलीना की रबड़ी सस्ती फ्री। ह यानी कि एच हाइड्रोजन, ली यानी लीना, लीना का मतलब आपके लिथियम, फिर सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम और फ्रेंसियम। हलीना की रबड़ी सस्ती फ्री। फिर दूसरा ग्रुप है बेटा मांगे कार स्कूटर बापू राजी। बेटा मांगे कार स्कूटर बापू राजी, यानी beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम। फिर आपके आ जाता है पी ब्लॉक का तेरहवा वर्ग। कौन सा? पी ब्लॉक का तेरहवा वर्ग। उसको याद रखोगे आप, बैंगन आलू गाजर इन थेला, बैंगन आलू गाजर इन थेला, बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम। ठीक है, फिर आपके आ जाता है चौदहवा ग्रुप। इसमें कौन कौन से हैं? तो इसमें है काशी गए संत प्रभु, काशी गए संत प्रभु, यानी कि कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, स्ट्रोंशियम और लेड। समझ में आ गई बात। फिर आपके आ जाता है फिफ्टींथ नंबर यानी पंद्रह नंबर का वर्ग, और इसके अंदर है एलिमेंट आपके एन पी एस सब भिखारी, यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, एस्टेट, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मिथ। समझ में आ गई बात। फिर आपका है सिक्सटीन वर्ग, और सिक्सटीन वर्ग के अंदर एलिमेंट है ओ एस से टीपो, यानी कि ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेलुरियम और पॉलीनियम। फिर आपका है सत्तरवा ग्रुप, और सत्तरवें ग्रुप में एलिमेंट है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटाइन, यानी कि फिर कल बार आई आंटी। और आपका लास्ट एटीन नंबर का ग्रुप है जो कि है helium, neon, argon, krypton, xenon और रिडोन, यानी कि हिना, नेहा, आरती, करीना और जिनोन और रिडोन। ऐसे याद रख लो, ठीक है, इसको ऐसे ही याद रखना पड़ेगा। तो अब देखिए पहला वर्ग बोलिए हलीना की रबड़ी सस्ती free, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. बोलिए दूसरे वर्ग के एलिमेंट, बेटा मांगे कार स्कूटर बापू राजी, यानी कि बेटा तो कार मांग रहा है लेकिन बापूजी तो बोल रहे हैं बेटा क्या ले ले, स्कूटर ले ले, तो बेटा मांगे कार स्कूटर बापू राजी। फिर आपका तेरहवें ग्रुप के एलिमेंट है बैंगन आलू गाजर इन थैला, यानी कि boron, aluminium, gallium, indium, thallium. आपके फोर्टीन्थ नंबर के ग्रुप में एलिमेंट्स है काशी गए संत प्रभु, यानी कि कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, एस्टेटाइन और लेड। फिर आपका ग्रुप नंबर फिफ्टीन, उसमें एलिमेंट है नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मिथ।
फिर 16 नंबर के ग्रुप में है ओ एस से टीपो, यानी कि ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेलुरियम और पॉलीनियम। फिर आपके सत्रहवें ग्रुप में है फिर कल बार आई आंटी, यानी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटाइन। और अब मैं बता दूं दोस्तों आपको, इसके अंदर जहां मैं स्टार लगा रहा हूं उसको आप ध्यान से देखना, क्योंकि मैं स्टार ऐसी जगह लगा रहा हूं जहां से क्वेश्चन बनेगा। तो ये जो आपका बिस्मित दिख रहा है, अच्छा निशान दिख ही नहीं रहा होगा तो आधे बोलेंगे सर निशान तो लगाया पर कहाँ लगाया। तो ये देख बेटा, ये लाल लाल दिख रहा है, ये आपको बोरोन याद रखना है, सिलिकॉन याद रखना है, आर्सेनिक याद रखना है, टेलुरियम याद रखना है, एस्टेटाइन याद रखना है, एंटीमनी याद रखना है और जर्मेनियम याद रखना है। तो ये जो आपके हैं कौन से, B S I S T E A T और जी ई और एस बी, ये सभी क्या है, ये सभी उपधातु है। क्या है, उपधातु है। क्या है, उपधातुएं हैं। समझ में आ गई बात? तो बोलेंगे एक साथ मेरे साथ में, उपधातु है कौन कौन सी है? अरे उपधातु है boron, silicon, arsenic, tellurium, astatine, germanium और एंटीमनी। समझ में आ गई बात? इनके परमाणु क्रमांक बोलिए। बोरोन का परमाणु क्रमांक पांच, सिलिकॉन का चौदह, आर्सेनिक का तैंतीस, टेलुरियम का बावन, एस्टेटाइन का, अरे एस्टेटाइन का एट्टी फाइव, जर्मेनियम का थर्टी टू, एंटीमनी का फिफ्टी वन। ये इसलिए याद रखना है क्योंकि जो एक विशेष प्रकार के होंगे उनका आपसे जो है ये पूछा जाएगा कि इनका बताइए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। तो उपधातु जो है वो गिने चुने हैं, कितने हैं दोस्तों, टोटल आठ हैं। ठीक है, तो आठों के आठों याद होने चाहिए और आठों के आठों के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी याद कर लेना। समझ में आ गई बात? एक आप जो है एटीन्थ ग्रुप जो है वो आपका क्या है, तो एटीन्थ ग्रुप मैंने सुबह बताया था, मतलब कल की क्लास में, सुबह क्या, कल की क्लास में बताया था कि ये सभी कैसी गैसें हैं, निष्कृष्ट गैसें हैं, या फिर आप ये कह सकते हो कि अक्रिय गैसें हैं। कौन कौन सी, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. तो इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आपको याद होने चाहिए। ठीक है, एक आपको याद रखना है क्रोमियम का, एक याद रखना है कॉपर का, क्योंकि ये दोनों ऐसे हैं जिनके अंदर क्रोमियम के अंदर हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पाया जाता है और ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का एक्सेप्शन है, अपवाद है। और कॉपर भी जो है उसके अंदर थ्री डी नाइन जो है आपका क्या होना चाहिए था, नाइन होना चाहिए था, डी नाइन, जबकि क्या होता है, डी टेन होता है, वो जिंक का एक ले लेता है। इस वजह से आपको इसको भी याद रखना पड़ेगा। समझ में आ गई बात? तो इस पूरी आवर्त सारणी में क्या-क्या याद रखना है, देखो हलीना की रबड़ी सस्ती फ्री, बेटा मांगे स्कूटर बापू का, सॉरी बेटा मांगे कार स्कूटर बापू राजी, बैंगन आलू गाजर इन सब थैला, सभी को थैले में डाल दो। काशी गए हैं संत प्रभु, एन पी एस सब भिखारी, यानी ये एन भी भिखारी, पी भी भिखारी, ये सब भिखारी है, ठीक है। ओ एस से टिपो, अरे ओ चीटिंग कर रहा है तो एस से टिपना, कोई टीचर ही नहीं है, एस से टिप, ठीक है। फिर कल बाहर आई आंटी, तो आंटी जी को हुआ था कोरोना, इसलिए आंटी जी जब नेगेटिव रिपोर्ट आई तब बाहर आई आंटी, तो आप बोलोगे फिर कल बाहर आई आंटी। और हीना नेहा आरती करीना जिनोन, ये तो रिडोन है, सभी क्या है, या फिर आप ये बोल सकते हो कि ये सभी जो है हीना नेहा आरती करीना जिनोन रिडोन है। समझ में आ गई बात। चलिए तो याद रखेंगे ये सभी। और फिर आप याद रखेंगे कि आधुनिक आवर्त सारणी में कितने ब्लॉक है, चार। कौन कौन से, S P D F. S block के अंदर कौन कौन से वर्ग आते हैं, पहला और दूसरा। पी ब्लॉक के अंदर कौन कौन से वर्ग आते हैं, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह। डी ब्लॉक के अंदर कौन कौन से वर्ग आते हैं, तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आठवां नौवां दसवां ग्यारहवां बारहवां, ठीक है। एफ ब्लॉक तत्व के अंदर दो श्रेणियां पाई जाती है, लैंथेनाइड श्रेणी और एक्टिनाइड श्रेणी। लैंथेनाइड श्रेणी के अंदर भी चौदह तत्व है, एक्टिनाइड श्रेणी के अंदर भी चौदह तत्व है। उपधातु के नाम बताइए, boron, silicon, arsenic, tellurium, astatine. और आपका, अच्छा ये, ये तो भाई देखो इधर कंफ्यूज मत हो जाना, क्योंकि ये तो मैंने पहले एक सौ अठारहवें तत्व का लिखा है गोला, तो इसको हटा दो, ये नहीं है, ठीक है, इतने ही है, यही है। ये अच्छा आठ काउंट कर दिए क्या इधर भी मैंने, अरे भाई ये नहीं है, एक मिनट इसको साफ करते हैं, ठीक है। केवल उपधातु है कितनी, सात ही है, ठीक है, हाँ वही मैं सोचूं यार इधर क्या गड़बड़ कर दी क्या अपन ने कुछ, ये सात ही है, ठीक है। और उपधातु कौन कौन सी है, boron, silicon, arsenic, tellurium, astatine, germanium और एंटीमनी, ठीक है। निष्कृष्ट गैसें या अक्रिय गैसें कौन कौन सी है, ये अक्रिय इसलिए क्योंकि इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो फुल फील्ड होता है। और कौन कौन सी गैसें हैं, तो helium, neon, argon, krypton, xenon और रिडॉन, ठीक है। तो ये पूरी आवर्त सारणी आपको याद हो जानी चाहिए। चलिए बढ़ते हैं अब आगे की और। और अब आप दोस्तों आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जहां एक्सेप्शन ही एक्सेप्शन याद करने पड़ते हैं ना, वो टॉपिक आ गया, और वो है तत्वों के गुणों में आवृत्तिता, यानी कि periodicity in periodicity in properties of element. तो आप लिखेंगे दोस्तों अब तत्वों के गुणों, तत्वों के गुणों में आवृत्तिता। समझ में आ गई बात? यानी कि भाई जो भी एलिमेंट है उनमें पीरियोडिसिटी किस प्रकार की, यानी कि जो है पीरियोडिक, यानी एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि उसके तत्वों का ट्रेंड क्या रहने वाला है आवर्त सारणी के अंदर। जैसे जो आपकी परमाणु त्रिज्या है वो कब बढ़ती है भाई, किधर से किधर जाने पर बढ़ेगी। या फिर आपको दोस्तों बता दूं यहाँ एक बार पहले, ये जो उत्कृष्ट गैसें हैं ना, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये इस पूरी आवर्त सारणी में अपने पीरियड के अकॉर्डिंग सबसे बड़ी ये है। मतलब कह सकते हैं हम, जब हम दाएं से बाएं जाते हैं, दाएं से बाएं की ओर जब जाओ, सॉरी बाएं से दाएं की ओर जाओगे तब आपका जो है क्या होगा, साइज बढ़ता है, क्योंकि इनके अंदर वांडरवाइल त्रिज्या होती है जो सबसे बड़ी होती है। सब चीज़ें अभी डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। चलिए तो अब दोस्तों तत्वों के गुणों में आवृत्तिता ये पढ़ने से पहले बता दूं आपको केवल किस किस के बारे में पढ़ना है। तो एक आपको तो पढ़ना है दोस्तों सबसे पहले त्रिज्या यानी परमाणु त्रिज्या के बारे में, यही चीज़ आपको पढ़नी है, ठीक है। ज़्यादा अपना दिमाग मत लगाइएगा, फालतू परेशान हो जाओगे। तो एक तो आपको पढ़ना है परमाणु त्रिज्या के बारे में, एक आपको पढ़ना है आई ई के बारे में यानी आयनाइजेशन एनर्जी, आयनाइजेशन एनर्जी के बारे में, फिर आपको पढ़ना है दोस्तों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में, और फिर आपको पढ़ना है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के बारे में। यानी कि आपको केवल इन चार गुणों के बारे में ही स्टडी करनी है, ठीक है। इससे ज़्यादा गुणों के बारे में आपको कोई जानने की ज़रूरत नहीं है। चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं हम परमाणु त्रिज्या के बारे में डिस्कशन। किसके बारे में? परमाणु त्रिज्या के बारे में। तो आप टॉपिक डालिए परमाणु त्रिज्या। अब ये परमाणु त्रिज्या होती क्या है इसके बारे में, यानी एटॉमिक रेडियस के बारे में हमें डिस्कस करना है। परमाणु त्रिज्या का मतलब क्या है दोस्तों, बेसिकली कि मान लो ये आपका इधर मैं एक जो है एलिमेंट बना देता हूँ। सपोज करिए ये आपके पास में कोई एक एलिमेंट है, ठीक है। क्या है ये? एक एलिमेंट है, और इस एलिमेंट का ये मान लो क्या है, सेंटर है, यानी कि आप ये कहोगे न्यूक्लियस है, नाभिक है। और आपको पता है इसके नाभिक में कौन-कौन उपस्थित होंगे, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। एन और पी मैंने लिख दिया है। और फिर इसके चारों ओर क्या कर रहे होंगे, इलेक्ट्रॉन ऐसे कक्षाओं में घूम रहे होंगे, ठीक है। समझ में आ गई बात? ये देखो ऐसे ऐसे ये आपके जो है इलेक्ट्रॉन इन कक्षाओं में घूम रहे हैं। ये कक्षाएं बना रहा हूँ, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन नहीं है, इलेक्ट्रॉन तो गिने चुने होते हैं, पता है ना आपको, दो फिर आठ फिर ऐसे सोलह अठारह ऐसे सेट चलता है। तो ये मान लो कि कक्षाएं हैं, इनके अंदर कहीं कहीं पर क्या होगा दोस्तों, आपके इलेक्ट्रॉन है, इधर होंगे, मान लो इधर इलेक्ट्रॉन है, फिर इधर इलेक्ट्रॉन है, ये रैंडमली बना रहा हूँ, ठीक है, इधर इलेक्ट्रॉन है, इधर इलेक्ट्रॉन है, ये इधर इलेक्ट्रॉन है, तो ये इलेक्ट्रॉन इसमें क्या कर रहे हैं, रिवॉल्यूशन कर रहे हैं। अब जो परमाणु त्रिज्या होती है उसका मतलब होता है दोस्तों कि परमाणु के नाभिक से सबसे बाहर की ओर, यानी बाह्यतम कक्ष ये है, इसको मान लो बाह्यतम ये कक्षा ये है, ठीक है, ये बाह्यतम कक्षा है, तो यहाँ जो एक इलेक्ट्रॉन उपस्थित होगा उस नाभिक और इस इलेक्ट्रॉन, बाह्यतम इलेक्ट्रॉन, यहाँ लिख लेता हूं मैं, नाभिक और बाह्यतम इलेक्ट्रॉन, यानी इस इलेक्ट्रॉन के बाहर एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। तो हम ये कहेंगे दोस्तों परमाणु त्रिज्या का मतलब होता है आपके किसी परमाणु के नाभिक और बाह्यतम इलेक्ट्रॉन जो है, बाह्यतम कोश होगा एक, उस कोश का बाह्यतम इलेक्ट्रॉन होगा, तो हम बाह्यतम इलेक्ट्रॉन डायरेक्ट कह रहे हैं। तो बाह्यतम इलेक्ट्रॉन के मध्य की जो दूरी होती है उसे कहा जाता है परमाणु त्रिज्या। यानी ये जो है ना आपके, इसको कहोगे आप परमाणु त्रिज्या। क्या कहोगे? परमाणु त्रिज्या कहोगे। समझ में आ गई बात? तो परमाणु त्रिज्या क्या होती है कि परमाणु के नाभिक यानी न्यूक्लियस से बाह्यतम कोश में जो उपस्थित इलेक्ट्रॉन है उन दोनों के मध्य की दूरी को हम कहते हैं परमाणु त्रिज्या। तो अब आप यहाँ पर एक बार जो है थ्योरी में लिखना चाहें तो मैं इसको थोड़ा सा उधर शिफ्ट करता हूँ, फिर आपको लिखवा देता हूँ, ठीक है। तो आप लिख लीजिएगा, एक मिनट रुकिए, इधर शिफ्ट करना फायदेमंद नहीं है, तो हम ऐसा करते हैं कि पहले इन दो को शिफ्ट करते हैं क्योंकि ये थोड़ी सी दिक्कत दे रहे हैं, ठीक है। तो ये इधर लिख दिया, सपोज करना ऐसा। अब इसको शिफ्ट करेंगे भाई साहब, ये सॉफ्टवेयर है थोड़ा हाई लेवल का तो थोड़ी सी इशू रहती है कभी-कभी। ये लो, ठीक है। अब मैं यहाँ आपको थ्योरी के रूप में लिखवा देता हूँ कि परमाणु त्रिज्या होती क्या है। तो आप लिखिए, किसी परमाणु के, किसी परमाणु के नाभिक एवं नाभिक एवं बाह्यतम कोश, यानी कि जो बाहर का सबसे लास्ट कोश होगा उसके बाहर फिर एक भी कोश नहीं होगा, तो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन, बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन के मध्य की दूरी, ठीक है। तो किसी परमाणु के नाभिक एवं बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन के मध्य की दूरी को परमाण्वीय परमाण्वीय त्रिज्या कहते हैं। क्या कहते हैं? परमाण्वीय त्रिज्या कहते हैं। समझ में आ गई बात? ठीक है। तो परमाणु त्रिज्या क्या है? नाभिक से बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन के मध्य की दूरी। समझ में आ गई बात? अब दोस्तों इसके बारे में हम करते हैं आगे बात, यानी कि आप जो है किस प्रकार से कौन-कौन सी विधियां यूज कर सकते हो। तो मैं दो तीन विधियों के नाम आपको लिखवा देता हूं, तो आप लिखेंगे विधियां। अब ये किसकी विधियां हैं? तो ये विधियां हैं परमाणु त्रिज्या ज्ञात करने की, ठीक है। तो परमाणु त्रिज्या ज्ञात करने की पहली विधि है आपके एक्स किरण विवर्तन। पहली विधि कौन सी है? एक्स किरण विवर्तन। और दूसरी जो विधि है आपके वो है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या न्यूट्रॉन विवर्तन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन या न्यूट्रॉन विवर्तन, विवर्तन। समझ में आ गई बात? तो विधियां कौन कौन सी है? दो। पहली है एक्स किरण विवर्तन या दूसरी आप यूज कर सकते हो इलेक्ट्रॉन या न्यूट्रॉन विवर्तन। समझ में आ गई बात? अब देखिए दोस्तों, ये तो थी आपकी परमाण्विक त्रिज्या। इस परमाण्विक त्रिज्या के भी तीन भाग है। परमाण्विक त्रिज्याएं भी कितने प्रकार की है? तो यहां लिखेंगे हम प्रकार, और इसके भी तीन प्रकार है। पहला आपका दोस्तों कौन सा है? तो मैं देखिए यहां पर इसको बाउंड्री कर देता हूं कि यहां अब पढ़ रहे हैं परमाण्विक त्रिज्या के प्रकार। और पहला जो प्रकार है वो है आपके सहसंयोजक, सहसंयोजक त्रिज्या, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, सहसंयोजक त्रिज्या, सहसंयोजक त्रिज्या। सहसंयोजक त्रिज्या का मतलब होता है कोवेलेंट रेडियस। इंग्लिश मीडियम वाले लिख सकते हैं। किसके बारे में बात कर रहा हूं मैं? आपके टाइप्स ऑफ एटॉमिक रेडियस। और टाइप्स ऑफ एटॉमिक रेडियस के अकॉर्डिंग थ्री टाइप्स मैं आपको बताने वाला हूं। पहला है आपका टाइप कोवेलेंट रेडियस, सेकंड है मेटेलिक रेडियस और थर्ड है वैंडरवाल रेडियस, ठीक है। तो हम पहले बात कर रहे हैं सहसंयोजक त्रिज्या के बारे में। तो सहसंयोजक त्रिज्या का मतलब होता है, आप लिखेंगे यदि सजातीय यानी एक जैसे, मतलब आपका क्लोरीन क्लोरीन ले लो, ब्रोमीन ब्रोमीन ले लो, आयोडीन आयोडीन ले लो, या फिर आप हाइड्रोजन हाइड्रोजन ले लो, हीलियम हीलियम ले लो, ऐसे। तो यदि सजातीय द्विपरमाण्विक, द्विपरमाणुक, ठीक है, द्विपरमाणुक अणु में, द्विपरमाणुक अणु में, अणु में दोनों परमाणु, जो दोनों परमाणु दे रखे हैं वो दोनों परमाणु एकल सहसंयोजक, सहसंयोजक बंध, सहसंयोजक बंध से जुड़े हो, जुड़े हो तो उनके अंतर, उनके अंतर नाभिकीय, अंतर्नाभिकीय दूरी, अंतर्नाभिकीय दूरी, यानी आप ये कह सकते हो जो सहसंयोजक बंध बना उसकी दूरी का आधा, आधा यानी हाफ मान परमाण्वीय, परमाण्वीय त्रिज्या, परमाण्वीय त्रिज्या या सहसंयोजक, सहसंयोजक, सहसंयोजक त्रिज्या कहलाता है। समझ में आ गई बात? ठीक है। और डी आपके मतलब देखो मैं आपको जो है अब समझा देता हूँ कि ये क्या था। ये है कि अगर आपने दो सजातीय द्विपरमाण्विक अणु ले लिया, यानी कि आप मान लो एग्जाम्पल लिया हमने कोई एक ए एलिमेंट है तो ए टू, इसको कहोगे आप सजातीय द्विपरमाण्विक अणु। इन दोनों में तो मान लो कि इधर आपका ये ए अणु था और इधर भी आपका ये ए अणु है, इन दोनों के नाभिक मान लो ऐसे हैं और इन दोनों नाभिकों के मध्य की दूरी जो है ये आप नाम दे रहे हो <coughs> भाई, इसकी त्रिज्या थी मान लो आर, इसकी भी त्रिज्या होगी आर, क्योंकि दोनों सेम ही एलिमेंट है। तो इनके बीच की जो दूरी हो जाएगी ये डी, ये डी दूरी क्या हो जाएगी, तो डी ए ए जो हो जाएगी वो हो जाएगी रेडियस ऑफ इसका मतलब A plus radius of A, क्योंकि इन दोनों के मध्य क्या बन रहा है, सहसंयोजक बंध बन रहा है, तो ये दोनों एक दूसरे से अटैच रहेंगे। तो distance between A A is R A plus R A, तो रेडियस ऑफ ए जो है वो क्या हो जाएगा, तो रेडियस ऑफ ए हो जाएगा आपका डी ए ए अपॉन में टू। समझ में आ गई बात? तो आपके देखो भाई, ये इन दोनों के बीच की डिस्टेंस जो है वो इन दोनों की रेडियस के सम के बराबर होगी, तो रेडियस इनकी क्या हो जाएगी, इस डिस्टेंस का आधा। समझ में आ गई बात? तो ये है आपकी कोवेलेंट रेडियस। क्या है? कोवेलेंट रेडियस है। समझ में आ गई बात? इतना क्लियर है? चलिए बात करते हैं अब हम आगे। तो अब हम लेंगे एक एग्जाम्पल आगे बढ़ते हुए, और ये एग्जाम्पल आपके सामने जो है दोस्तों मैं रखता हूँ एग्जाम्पल। और एग्जाम्पल ये है कि हमने लिया मान लो क्या दोस्तों, क्लोरीन अणु। क्या लिया? क्लोरीन अणु, यानी कि सी एल टू, ठीक है। तो अगर दोस्तों बात की जाए कि इस सी एल सी एल के बीच में जो एक बॉन्ड है, इस बॉन्ड की लेंथ जो होती है वो हमने जब एक्सपेरिमेंट करके मापा तो 198 पिकोमीटर होती है। कितनी होती है? 198 पिकोमीटर, यानी पीएम। तो अगर इनके मध्य की दूरी इतनी है, तो अगर आपसे पूछा जाए कि रेडियस ऑफ क्लोरीन यानी रेडियस ऑफ सीएल क्या होगी, तो इन दोनों के मध्य की दूरी कितनी है, 198 डिवाइड बाय 2, तो 2 से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, 99 पिकोमीटर। तो आपका आंसर हो गया इस प्रकार से ये, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कई बार कि बताइए इनकी रेडियस ये है तो इन दोनों के मध्य की दूरी कितनी होगी, तो आप कैसे निकालोगे, डबल करके, और अगर डिस्टेंस दे रखी है तो आधा कर दो तो रेडियस निकल जाती है, ठीक है। चलिए बच्चा पार्टी समझ में आ रहा है, मजा आता है तो लाइक एंड शेयर करना यार मत भूलो। पूरा कोर्स करवाऊंगा ना, बोला ना आपको पूरा कोर्स फ्री में करवाऊंगा, मतलब करवाऊंगा, बस आप तो लाइक और शेयर करना मत भूला करो, ठीक है। चलो नेक्स्ट अब आते हैं हम आपके धात्विक त्रिज्या के ऊपर। किसके ऊपर आते हैं? धात्विक त्रिज्या के ऊपर बात करते हैं। चलिए तो आप लिखेंगे धात्विक त्रिज्या यानी कि मेटेलिक रेडियस। किसकी बात कर रहे हैं हम? मेटेलिक रेडियस की बात कर रहे हैं। तो धात्विक त्रिज्या का मतलब क्या है कि जो धातु जालक है दोस्तों, मतलब जो धातु है पूरा उसका जालक होता है, ऐसे थोड़ी एक दो एक दो ऐसे पड़े होते कहीं कहीं, नहीं, धातुओं का पूरा एक जालक होगा, यानी कि बहुत सारे अणु मिल करके बनाएंगे एक, ठीक है। तो अब वो जो धातु जालक है उसमें दो पास पास सटे हुए जो धातु के परमाणु हैं, उन दोनों परमाणुओं की अंतर्नाभिकीय जो दूरी होगी उसका आधा मान धात्विक त्रिज्या कहलाता है। तो आप लिखेंगे कि धातु धातु जालक यानी लैटिस, जालक का मतलब होता है लैटिस, तो मेटल लैटिस के बारे में बात कर रहे हैं। तो धातु जालक दो पास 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 सटे, यानी एक दूसरे से चिपके हुए या पास एकदम ऐसे, ये ऐसे, ठीक है, तो ऐसे पास पास सटे परमाणुओं परमाणुओं की परमाणुओं की अंतर्नाभिकीय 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 दूरी, ठीक है, मतलब दोनों के नाभिक के बीच की दूरी और कुछ नहीं, अंतर्नाभिकीय दूरी का आधा मान यानी हाफ, आधा मान धात्विक त्रिज्या, धात्विक त्रिज्या कहलाता है। समझ में आ गई बात? ठीक है, तो धात्विक त्रिज्या क्या होती है? धातु जालक दो पास पास सटे परमाणुओं की अंतर्नाभिकीय दूरी का आधा मान धात्विक त्रिज्या कहलाता है। अगर इसका भी हम एक एग्जाम्पल लें दोस्तों, तो आपके एनसीईआरटीज में और आपकी कई बोर्ड की बुक में भी ये उदाहरण दे रखा है और आपको स्टैंडर्ड बुक्स जो है उनमें भी ये देखने को मिलेगा, जैसे कि ओपी टंडन की जो बुक आती है, ठीक है, उसके अंदर भी ये बुक में एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा। ये एग्जाम्पल है कि जो कॉपर परमाणु है उसके मध्य की जो दूरी होती है, तो कॉपर परमाणुओं की दूरी का मान कितना है आपको बता दूं तो देखो, कॉपर परमाणुओं की दूरी, कॉपर परमाणुओं की दूरी जो है वो आपके है दोस्तों कितनी, तो दूरी है 256 पिकोमीटर। कितनी है? 256 पिकोमीटर। तो ये बताओ कि कॉपर की मेटेलिक रेडियाई क्या हो जाएगी, तो कॉपर की मेटेलिक रेडियाई जो होगी वो इसका आधा होगी, यानी कि 128 पिकोमीटर हो जाएगी। समझ में आ गई बात? तो ये है धात्विक त्रिज्या की डेफिनेशन और एक ये एग्जाम्पल। आपसे धात्विक त्रिज्या में केवल यही पूछा जाएगा, या तो ऐसा एग्जाम्पल दे करके पूछ लेंगे, बताओ आधा, ऐसा ऑप्शन दे दिया कि धात्विक त्रिज्या दो सटे हुए परमाणुओं के मध्य की दूरी का आधा होती है, दो गुना होती है, वन फोर्थ होती है, स्क्वायर होती है, इस टाइप से ऑप्शन देते हैं। चलो फिर नेक्स्ट आपके आ जाती है दोस्तों वांडरवाल त्रिज्या। कौन सी त्रिज्या? तो वांडरवाल्स त्रिज्या।
अब ये वांडरवाल्स त्रिज्या क्या होती है? तो वांडरवाल्स त्रिज्या का मतलब है दोस्तों आपके वांडरवाल्स त्रिज्या जो है, बता दूं आपको सबसे पहले तो कि ये अणुओं के दो अबंधित समीपस्थ, यानी दो आपके पास अणु है, दो परमाणु है सॉरी, उन दोनों परमाणुओं के मध्य आपके पास देखो, सॉरी मैं क्या बोल रहा हूं, <clears throat> दो परमाणु नहीं दे करके आपको दो अणु दिए। क्या दिए? दो अणु दिए, और वो दोनों अणु एक दूसरे से बंधे हुए नहीं है। क्या नहीं है? बंधे हुए नहीं है। तो उन दोनों के जो समीपस्थ परमाणु होंगे, अणु के अंदर परमाणु होंगे, तो जो बंधे हुए नहीं है लेकिन पास पास में परमाणु तो होंगे, तो जो दो समीपस्थ परमाणु होंगे उन दोनों परमाणुओं के नाभिकों की दूरी का आधा मान वांडरवाल त्रिज्या कहलाता है। और ये दोस्तों कहाँ मिलती है? ये त्रिज्या का मतलब जो है आपको कहाँ देखने को मिलेगी? तो ये त्रिज्या मिलती है उत्कृष्ट गैसों के वहीं पर। क्यों? क्योंकि अगर दो अणु हैं और वो क्रियाशील है तो, तो वो बंधित बन जाएंगे, लेकिन इसने बोला है आपको मैंने क्या कि अणुओं के दो अबंधित, अबंधित यानी वो दोनों एक दूसरे से क्या नहीं हो दोस्तों, रासायनिक अभिक्रिया नहीं करते हो या एक दूसरे से जो है अटैच नहीं होते हो। और वो अटैच केवल कब नहीं होगी? जब आपके दोनों के दोनों परमाणु, सॉरी दोनों के दोनों अणु आपके क्या हो, उत्कृष्ट गैस के हो। समझ में आ गई बात? तो आप इसके अंदर लिखेंगे कि अणुओं, अणुओं के दो अबंधित यानी कि बंधे हुए नहीं हो, यानी एक दूसरे से किसी बॉन्ड के द्वारा नहीं जुड़े हो, अबंधित समीपस्थ परमाणुओं, एकदम क्लोज्ड जो परमाणु होंगे दोनों के मध्य, ठीक है। कैसे देखो भाई, ये एक अणु दे दिया, एक ये अणु दे दिया, एक दूसरे से नहीं अटैच, लेकिन यहाँ जो परमाणु है और यहाँ जो परमाणु है इन दोनों की बात कर रहा है। तो समीपस्थ परमाणुओं के नाभिकों के नाभिकों की दूरी, नाभिकों की दूरी का आधा, नाभिकों की दूरी का आधा मान वांडरवाल, वांडरवाल्स त्रिज्या कहलाता है, ठीक है, वांडरवाल्स त्रिज्या कहलाता है। ये बात आपको याद रखनी है कि वांडरवाल्स त्रिज्या क्या होती है। तो अणुओं के दो अबंधित समीपस्थ परमाणुओं के नाभिकों की दूरी का आधा मान वांडरवाल्स त्रिज्या कहलाता है। और बता दूं आपको कि उत्कृष्ट गैस, आप लिखिए उत्कृष्ट गैस, उत्कृष्ट गैस के परमाणुओं, उत्कृष्ट गैस के परमाणुओं के मध्य कोई रासायनिक यानी केमिकल रासायनिक रासायनिक बंध नहीं होता, रासायनिक बंध जो है नहीं होता, रासायनिक बंध बंध नहीं होता है होता है। इसलिए इसलिए केवल वांडरवाल्स वांडरवाल्स बल ही, ये एक प्रकार का बल है, ठीक है, तो बल ही विद्यमान है, विद्यमान है, और इस बल की वजह से ये जुड़े हुए हैं, तो इसलिए इनका नाम भी क्या हो गया, वांडरवाल्स त्रिज्या पड़ गया, ठीक है। तो वांडरवाल्स बल ही विद्यमान है, तो है तो उत्कृष्ट गैस, उत्कृष्ट गैस, उत्कृष्ट गैस के लिए, के लिए केवल क्या होगी, वांडरवाल्स त्रिज्या होगी, के लिए केवल वांडरवाल्स वाल्स त्रिज्या ही होती है। समझ में आ गई बात। तो उत्कृष्ट गैसों के लिए क्या कोवेलेंट रेडियस होगी? नहीं। क्या मेटेलिक रेडियस होगी? नहीं। तो कौन सी होगी सर? वांडरवाल्स रेडियस ही होती है। समझ में आ गई बात। तो ये बात आपको याद रखनी है। अब मैं आपको एक ऑर्डर लिखवा रहा हूं, उस ऑर्डर को आप अच्छे से याद रखना, क्योंकि ये ऑर्डर डायरेक्ट नीट के अंदर दो तीन बार आ चुका है, तो अब की बार मेरे को लग रहा है lab assistant में आएगा ये, क्योंकि भाई साहब वहीं से क्वेश्चन उठने वाले हैं, देख लेना। तो लिखिए, लंबाई के आधार पर, लंबाई के आधार पर त्रिज्याओं आधार पर त्रिज्याओं का घटता क्रम, ठीक है, यानी अवरोही क्रम, त्रिज्याओं का घटता क्रम। समझ में आ गई बात। और घटता हुआ जो क्रम होता है वो क्या है दोस्तों, तो वो क्रम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप याद रखोगे ये ऑर्डर। और ऑर्डर ये होता है कि ये जो वांडरवाल त्रिज्या होती है, वांडरवाल्स त्रिज्या, ये सबसे बड़ी होती है। उसके बाद में आपके होती है धात्विक त्रिज्या यानी कि मेटेलिक रेडियाई, ठीक है, धात्विक त्रिज्या। और धात्विक त्रिज्या के बाद में आपके होती है कौन सी, परमाण्विक त्रिज्या। समझ में आ गई बात, ठीक है, क्लियर है आपका ये। अरे भाई ये वही है सहसंयोजक त्रिज्या, ठीक है, उसको आप ये भी लिख सकते हो। तो परमाण्विक त्रिज्या समझ में आ गया। ये ऑर्डर एग्जैक्ट याद रख लेना। और इस हिसाब से आपको एक और बात यहाँ समझा दूं कि अगर वांडरवाल रेडियस सबसे बड़ी है तो वांडरवाल रेडियस किस में पाई जाती है, लेकिन वांडरवाल रेडियस पाई जाती है केवल और केवल उत्कृष्ट गैसों में। तो उत्कृष्ट गैसें तो सबसे लास्ट में है अठारहवें वर्ग में, इसलिए ये जो है दोस्तों ऑर्डर फॉलो होता है कौन सा, जब आप बाएं से दाएं की ओर जाओगे, जब आप इधर ऐसे ही मैं लिखवा रहा हूँ, ठीक है, बाकी ये तो पूरा आगे डिटेल में लिखवाऊंगा। बाएं से दाईं जब आप जाते हो तो एटॉमिक साइज या एटॉमिक रेडियस जो है दोस्तों आपके क्या होती है, क्या होती है, बढ़ती जाती है। और सबसे बड़ी किसकी होती है, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन की। समझ में आ गई बात। तो ये है आपके दोस्तों किसके बारे में बातें, परमाण्विक त्रिज्या के बारे में हमने बात कर ली है। अभी तो परमाण्विक त्रिज्या को प्रभावित करने वाले कारक और इसकी पीरियोडिसिटी और इसके एक्सेप्शन, ये तीन चीज़ बाकी है। ऐसे ही आपके जो है फिर मैं आपको आयनाइजेशन एंथैल्पी में पढ़ाने वाला हूँ, ऐसे ही फिर आपका ई ए और ऐसे ही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये सभी टॉपिक जो है दोस्तों थोड़े से समझने वाले हैं, इसलिए इनको मैं छोटे वीडियोस के माध्यम से ही कंप्लीट करूंगा, क्योंकि बड़ा वीडियो लाऊंगा पूरा नहीं देख पाओगे, कॉन्सेप्ट नहीं समझे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अगली क्लास में। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए दोस्तों, बस उसी से तो है हमें मोटिवेशन मिलता। धन्यवाद दोस्तों।